नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर सिमुन भादवाज, आपका मेरी यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ आज हम जुस मैडिसिन के बारे में डिस्कुस करेंगे वो पेध दर्थ के लिए या शियाटिका के लिए बैक पेट के लिए बहुत ही effective अब दोस्तो आज हम जिस medicine के बारे में discuss करेंगे उसका नाम है colosynth medicine colosynth medicine क्या काम करती है किन parts को effect करती है या किन बिमारियों में यह homeopathic medicine कारगर साबित होती है आज हम इसके बारे में study करेंगे तो चलिए start करते हैं जोस्तो colosynth medicine एक ऐसी medicine जो कि पेट दर्द के लिए बहुत effective है चाहे बच्चे हो या बूडे हो या कोई भी age group हो अगर पेट दर्द की समस्या है या पेट बहुत जादा pain हो रही है पेट में इन problem में यह medicine बहुत अच्छा काम करती है और बहुत अच्छे result देती है इसका एक particular symptom है कि जब भी पेट दर्द हो वो जो person होगा वो जो patient होगा वो आगे की तरफ दर्द होगा जैसे जो शोक किया गया है वो एकदम आगे की तरफ जुक जाएगा या दर्द से अपना पेट एकदम से ऐसे पकड़ लेगा उसको pressure से अराम मिलता है और दूसरी बात है कि उसको बहुत जादा गुसा आएगा या गुसे से उसका जो दर्द है या irritation की वज़े से एंगर की वज़े से उसका जो दर्द है वो जादा aggravate होगा यानि कि उसको बढ़ जाएगा उसका जो दर्द होगा पेट दर्द होगा वो बहुत जादा बढ़ जबाब देदेगा या इसको easily अफैन्ड हो जाता है और इसको पेइन इतना जयाद होगा कि यह पेइन में चीखेगा, चिलाएगा खड़ा होके दो उधर भी चलेगा लेकिन easily मतलब यह बहुत जल्दी गुसा कर जाते हैं अगर ऐसे पेशेंट्स आपको मिलते हैं साथी साथ वो पेन की वज़े से आगे की तरफ जुपके बैठ रहे हैं चेयर पे या आगे की तरफ बैंड हो रहे हैं तो इन सब प्रॉब्लम्स में आप को लेसेंस मेडिसिन दे सकते हो यह बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों इसके जो next symptom यानि की headache जो होगा या head के relative जो भी symptom होगे वो right side होगे या इनको pressure heart pressure से या सिर्दर को जैसे यहां पे जैसे बांधने से कुछ भी बांधने से heart pressure से इसको सिर्दर को आराम मिलेगा next दोस्तों females के लिए ये बहुत एफेक्टिव medicine है जैसे females में जो dysminauria, dysminauria यानि की painful periods जब भी periods हैं तो वो बहुत ज़ादा painful होते हैं excessively pain होता है periods के time उस time में या फिर ovarian estrogen females में tumor की problem भी हो उन conditions में ये medicine बहुत अच्छा काम करती है लेकिन इसके जो symptoms है वो सारे match करने चाहिए तबी ये medicine अच्छे results दे सकती है जैसे dysmenoria में जो female होगी उसको बहुत जादा violent मतलब एकदम बहुत जादा pain होगी पेट में और उसको आगे की तरफ जुप कर बैठेगी साथी साथ उसके जो menses होगे उसके जो period होगे वो anger की वज़े से यानि कि गुस्य की वज़े से suppress हो सकते है यानि कि गुस्य की वज़े से menses जो है वो रुख सकते है इन सब conditions में जो colosins medicine है बहुत अच्छा काम करती है आगे बात करते हैं दोस्तों sciatica और back pain में और sciatica में यह medicine बहुत अच्छे results देती है sciatica जिनका जैसे pressure या heart pressure से जिनको alarm मिलता हो इनकी जो पैरों में जो दर्द है उनको बांधने से जैसे कई जो patients होते हैं वो पैरों में जैसे कोई चीज बांध ली या एकदम जोर से उसको pressure से दबा दिया उन सब चीजों से अगर अलाम मिलता हो तो colosins medicine दोस्तों बहुत अच्छी medicine है यह medicine एकदम condition जो है वो ठीक कर देती है next दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप कोई भी homeopathic medicine ले रहे हो या आप किसी भी ऐसे वीडियो से देख कर या समझ कर आप किस तरह की homeopathic medicine ले रहे हैं तो आप एक बार homeopathic physician से जरूर consult करें बिना homeopathic physician की सला के आप कोई भी medicine ऐसे मत लीजिए आप को हमसे भी consult कर सकते हैं यह हमारा number दिया गया है आप यहां पे भी हमें contact कर सकते हैं आशा करती हूं आपको यह वीडियो पर संद आया हो आप मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को और बने रहे हैं हम ऐसे ही आगे homeopathic related medicines और disease के बारे में discuss करेंगे Thank you so much